नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस्तुर रानी आज हम बनाना सीखेंगे चने की दाल चने की दाल बनाने के लिए हमें जिन अजज़ा की जरूरत है उनमें शामिल हैं चने की दाल एक पाउ प्याज दो अदद दर्मियाने साइस की एक कप ऑईल एक पाउ टिमाटर पानी हजब जरूरत हरी मिर्च दो अदद, हरा धनिया आधी गड़ी, नमक वन टी स्पून, चिकन पॉडर वन टी स्पून, पिसा गरा मसाला हाफ टी स्पून, पिसी लाल मिर्च वन टी स्पून, कुटी लाल मिर्च वन टी स्पून, पिसा धनिया वन टेबल स्पून, हल्दी हाफ टी स्पून साबत जीरा 1 टी स्पून काली मिर्च पॉडर 1 टी स्पून तरकीब सबसे पहले एक पतीरी लें और उसमें आयल डालकर गरम कर लें फिर इसमें प्यास डालकर उसे पिंक कर लें अब इसमें बारीक कटे हुए टिमाटर डाल दें और टिमार्टर का पानी जब फुश्क हो जाए और टिमार्टर अच्छे से मैश हो जाए तो इसमें थोड़ा से पानी के साथ तमाम मसाले डाल कर अच्छी तरह भून लें जब मसाल अच्छे से भुन जाए तो इसमें चने की डाल पर एक कप पानी डाल कर इसे ढख दें और 30 मिनट के लिए इसे दम पर पकने के लिए रख दें जब डाल का पानी खुश्क हो जाए तो आप इसे चूले से उतार लें फिर एक फ्राई पैन लें और उसमें ऑल डाल कर गरम कर लें अब इसमें बारी कटी हुई प्यास डालें और इसे ब्राउन कर लें जब प्यास ब्राउन हो जाए तो डाल में भगार लगा दें और साथ ह की उपर से हरी मिर्च और हरधनिया की गार्णिशिंग कर दें आपकी मददार सी डाल तैयार है ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिस ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानित से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए